जो भाग दो है इसमें हम जानेंगे कि एक्जाम एंग्जाइटी जो है वो किस तरह से आपको प्रभावित करती है अभी तक हमने जाना कि परिक्षा से संबंदित तनाव क्या होता है लेकिन अब यह आपको किस प्रकार से प्रभावित करती है सबसे पहले हम देखते हैं शारिरिक लक्षन, bat जैसे कि हम आखुँ से देख सकते हैं या मेहसूस कर सकते हैं। जैसे की अत्यधिक पसीना आने लगता है या सर में दर्द होने लगता है या मू या गला सूखने लगता है आपकी आवाज बैटने लगती है आप कुछ बोलना चाहते है लेकिन ऐसा लगता है कि गला सूख गया आवाज नहीं निकल रही है दिल की धड़कने तेज हो जाती ह कई बर दिल की दड़के नहीं इतनी तेज हो जाती है कि आपको कानों में भी जोड-जोड से आवाज सुनाई देने लगती है मसल टेंशन यानि की मास पेशियों में तनाव होता है आपको लगता है कि आपकी शरीर जो है वो खात पाओ जो है वो अकड रहे हैं तनाव महसूस होता है क्योंकि सांस लेने की गती भी बढ़ जाती है डर लगने लगता है ऐसी स्थिती में सांस लेने में भी कठिनाई होने लगती है शरीर जो है वो एकदम ठंडा होने लगता है और शारीरिक तापमान भी कम हो जाता है बच्चों हम सभी के शरीर का एक निश्चित तापमान होता है लेकिन जब हम तनाव ग्रस्त हो जाते हैं जब हमें इंग्जाइटी होती है ऐसी स्थिती में हमारा शारीरिक तापमान जो है वो सामाने से कम हो जाता है साथी साथ जी मिचलाना, पेट में गडबड या एटन इस प्रकार की भी सिंटम्स होते हैं जो अकसर बच्चों में देखने को मिलते हैं तो इस तरीके से ये सारे सिंटम्स जो हैं वो हमारे फिजिकल सिंटम्स हैं यानि की शारीरिक लक्षन हैं जो कि चिंताग्रस्त होने पर खासकर एक्जाम के समय एक्जाम एक्जाम एक्जाइटी होने पर दिखाई देते हैं इसके साथ ही कुछ emotional symptoms भी होते हैं यानि कि भावनात्मक लक्षन भी होते हैं जो कि हमारी भावनाओं से related संबंदित होते हैं जैसे अत्यदिक डर लगना या निराशा हो जाना डिसपॉइंट हो जाना निराशा का मतलब है कि भाई मुझसे नहीं होगा मैं नहीं कर पाऊँगा इस प्रकार की विचार आने लगते हैं अवसाध या depression depression का मतलब बच्चों ये है कि ऐसा लगने लगता है अब दुनिया बिकार है मुझसे कुछ नहीं हो पाएगा मैं किसी लाइक नहीं हूँ तो ये जो negativity हो जाती है उसे हम depression कहते हैं कई बार क्या होता है emotional imbalance इतना ज़्यादा हो जाता है कि कई बार बच्चे अत्यदे गुसा करने लगते हैं कई बार बहुत रोने या बहुत हसने लगते हैं या कई बार छोटी छोटी बातों में उनको रोना आ जाता है या बिना बा अब वो कुछ भी नहीं कर पाएंगे कई बार नकारात्मक ता बहुत बढ़ जाती है यानि कि negativity बहुत बढ़ जाती है negativity का मतलब बच्चों यह है कि जो भी आप कर रहे हैं आप उसका सकारात्मक पक्षतु देखी नहीं पाते हर उस चीज में आपको जो negative चीजे हैं उन्ही उसी चीजों को आप देख पाते हैं और उन्हें पे आप फोकस करते हैं तो हमेशा ही आप नकारात्मक विचार भी अपने दिमाग में लाते हैं और स्वेम के बारे में भी नकारात्मक बाते करने लगते हैं यानि कि आपको अपने बारे में भी ऐसा लगता है कि आप किसी लाइक नहीं है, आप कुछ नहीं कर पाएंगे, आपका वविश्य भी अंदकार में है, आप किसी भी लक्ष को पूरा नहीं कर पाएंगे, तो ये सारे जो लक्षन हैं, ये हमारी भावनाओं से उपचे होते हैं, और ये सारे भावनात्मक लक्षन हैं, जो परिक्षा के तना तो बच्चो इसके साथ ही कुछ cognitive effects भी होते हैं जिनको की हम संग्यानात्मक प्रभाव कहते हैं ये संग्यानात्मक प्रभाव जो होते हैं ये तुरंत दिखाई नहीं देते हैं जिस प्रकार के शारीरिक लेक्षन होते हैं जो तुरंत हमको दिखाई देते हैं लेकिन ये संग यनात्मक प्रभाव जो होते हैं ये हमारे मन मस्तिश्क पर बहुत प्रभाव डालते हैं और इनका प्रभाव जो होता है वो दीर्ग कालीन होता है यानि लॉंग टॉम एफेक्ट देते हैं यानि आपको कंसंट्रेट करने में यानि ध्यान केंद्रित करने में परिशानी या क जो है वो भटकने लगता है आसानी से भटकाव या distraction जब भी आप पढ़ने बैठते हैं तो आपके मन मस्तेश में आपके दिमाग में बहुत सरे विचार उथल पुतल होते रहते हैं जो की आपको distract कर देते हैं और आप आसानी से भटक जाते हैं और इस तरीके से आप पढ़ा हमने बैठते हैं या सोचते भी हैं तो आपको लगता है कि आज नहीं चलो कल पढ़ लेंगे कुछ नोट्स बनाना है तो आज नहीं चलो कल कर लेंगे तो जब हम ये कल पर टालते हैं टालमटोल करते हैं क्योंकि हमें अंदर से मन ही नहीं कर रहा करने का तो इस तरीके से कल पर टालते टालते एक दिन परिक्षा का समय भी आही जाता है और उस वक्त तक भी हमारा पाठिक्रम पूरा नहीं हो पाता पच्चों इसके साथ ही बुलककरपन यानि की भूल जाना ये भी देखने को मिलता है जिस प्रकार से एक्जाम टाइम में आप पढ़ाई करते हैं और पढ़ाई करके अच्छे से समझते हैं उसको याद करते हैं और परिक्षा जब होती है प्रश्ण पत्र जब आप देखते हैं और जब आप भूल जाते हैं तो इसके फलसरूप आपको frustration होने लगता है, disappoint हो जाते हैं यानि आपको कुंठा एवं निराशा होने लगती है तो बच्चों ने देखा कि किस प्रकार से जो exam anxiety है ना सिर्फ हमें शारेरेक रूप से बलकि भावनात्मक एवं संग्यानात्मक रूप से भी काफी हद तक प्रभावे करते हैं तो बच्चों चलिए चलते हैं सत्र के भाव तीन की और